क्या आप लोग भी एक मैकबुक पावर यूजर बनना चाहते हो कि कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें अचीव कर पाओ, प्रोडक्टिविटी को मैक्सिमाइज कर पाओ अपने मैकबुक के ऊपर? तो आज मैं यहाँ पर आपको 12 ऐसे ऐप्स बताने वाला हूँ। सो अगर एक मैकबुक यूजर हो तो आपके लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं सॉफ्टवेयर रिलेटेड काफी सारी बातचीत करता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं best macbook apps for 2025, जिसमें मैं पेड और फ्री दोनों आपको बताऊंगा। पहला जो ऐप है वो है Alfred. Alfred काफी पुराना ऐप है। ये क्या करता है, ये आपकी स्पॉटलाइट को रिप्लेस कर देता है। जैसे कमांड स्पेस पे हमारी स्पॉटलाइट आती है, अभी ये जो मेरी स्क्रीन पे आ रहा है स्पॉटलाइट नहीं है, ये है Alfred. यहाँ से हम लोग सर्च तो कर ही सकते हैं, बट और भी चीज़ें हैं, जैसे अगर मुझे गूगल करना है तो I will just type G and search Google for आ जाएगा। वैसे अगर मुझे यूट्यूब पे सर्च करना है तो I type Y T and यहाँ पर I can directly search on YouTube, तो अब ये डायरेक्टली यहाँ पे यूट्यूब पे खुल जाएगा। Same way I can search for Gmail, ये मेरी जीमेल में सर्च करेगा। और कस्टम इनिशियल्स भी डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने केपी पे अपनी Kripesh Adwani डॉट कॉम को यहाँ पे डाल के रखा है। उसके बाद अगर स्लीप करना है तो I can just type sleep, lock करना है तो लॉक यहाँ पे मैं टाइप कर सकता हूँ। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपके स्पॉटलाइट से यहाँ से हो जाएगी। उसके अलावा Alfred पे आपको मिलता है क्लिपबोर्ड मैनेजर, कि जो भी यहाँ पर मैंने कॉपी किया हुआ है वो यहाँ पर सब मुझे क्लिपबोर्ड पे दिखने लग जाएगा। बार बार कॉपी पेस्ट करने की मुझे रिक्वायरमेंट नहीं रहती। जैसे मैंने सर्च एंड ब्राउज है, इसको कॉपी किया and then I just copied this. इसके बाद मैं क्लिपबोर्ड मैनेजर पे गया, सर्च एंड ब्राउज भी है, जंप एंड ये वाली भी चीज़ यहाँ पे कॉपी हो चुकी है। तो काफ़ी काम की चीज़ है ये। सो क्लिपबोर्ड हिस्ट्री के बाद आपको यहाँ पे स्निपेट्स भी मिल जाता है। स्निपेट्स मीन्स बेसिकली यहाँ पे आप कीवर्ड डाल देते हो और वो कीवर्ड आपके लिए ऑटो फिल कर देता है। जैसे कि मैं यहाँ पे डालता हूँ कोलन एल एन के, तो ये go dot Kripesh Advani dot com मेरे लिए ऑटोमेटिकली लिख देगा। इसी तरीके से you can have your own keyword, जैसे कि colon link, colon T H K, colon R C T, तो you can have your own custom links और उसके लिए क्या स्निपेट रहेगी ये भी यू कैन डिसाइड। अब ये जो इसके फीचर्स हैं ये कुछ इसके पेड फीचर्स है और एक और जो इसका पेड फीचर है वो वर्कफ्लो का। वर्कफ्लो में यू कैन डू एनीथिंग, यहाँ पे बहुत सारे वर्कफ्लोज ऑटोमेटिकली बने हैं। इसको एक ऐप स्टोर की तरह समझ लो, तो ये Alfred का ऐप स्टोर है जिसमें आपको बहुत सारे यहाँ पे वर्कफ्लो मिल जाते हैं। चैट जीपीटी को इंटीग्रेट कर सकते हो और बहुत सारी यहाँ पे एक बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। जो मेरा फेवरेट वर्कफ्लो है वो है मेरा timer. I think, uh, timer, set timer for 15 minutes, तो ये ऑटोमेटिकली मेरे लिए 15 मिनट्स का यहाँ पे टाइमर सेट कर देगा। सो Alfred को मैं यहाँ पे काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और अगर आपको पेड में जाना है तो Alfred is a good option. अगर आपको फ्री में कुछ अच्छा चाहिए तो रेकास्ट देख सकते हो। फ्री में ये काफ़ी पावरफुल टूल है, मैंने इसको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, but for free it is really good. और नंबर टू जो मेरा फेवरेट फ्री ऐप है वो है Dropzone 4। ये file management के लिए एक ऐप है, इसके थ्रू आप लोग क्विकली ट्रांसफर कर सकते हो। ये फ्री वर्जन में है जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। ये ऊपर आपके मेन्यू बार में इंस्टॉल हो जाता है। You can see here, this is the Dropzone app. क्या करता है ये, आप इसमें यहाँ पे कोई भी इजीली इमेजेस को ड्रैग एंड ड्रॉप करके सेव कर सकते हो। जैसे ये वाली इमेज है, I can just drag it here, मैं इस इमेज को यहाँ पे ड्रॉप बार पे रख सकता हूँ and then I can easily reshare it anywhere I want. मेरे को बस यहाँ पर इसको ड्रैग करना है, दैट इज इट।
और उसी तरीके से if I want to save this image तो मैं यहाँ पर इसको ड्रैग करके डाउनलोड्स में डाल सकता हूँ, तो ये डाउनलोड्स फोल्डर में चली आई। मुझे इस इमेज को किसी को एयर ड्रॉप करना है, मैं इसको ड्रैग करूंगा, I will go here, I will click AirDrop and AirDrop मेरा पैनल खुल जाएगा। उसी तरीके से मुझे इसका यूआरएल शेयर करना है किसी के साथ, मैं इसको यहाँ पे अपलोड भी कर सकता हूँ, इमेज यूआरएल। ये कब काम में आता है, जैसे स्क्रीनशॉट्स हैं। अब जैसे अगर मुझे किसी के साथ क्विकली screenshot शेयर करना है तो मैं जैसे इसका screenshot ले लेता हूँ, ये screenshot आ गया, I will just drag it here and then मैं यहाँ पर इसको इमेज यूआरएल पे अपलोड कर दूंगा और मेरे पास इसका लिंक आ जाएगा। ये प्रोसेस हो रहा है अभी, तो ये इमेज यूआरएल आ चुका है। Now I can just quickly share it with anyone I want to. Dropzone 4 is a must have app. इसमें Paid के भी फीचर्स है, बट जो भी मैंने अभी बताया वो सब आप लोग फ्री में यूज कर सकते हो। मैं इसको कॉन्स्टेंटली यूज करता हूँ अपने हर mac डिवाइस के ऊपर। ऑन नंबर थ्री जो मेरा फेवरेट ऐप है जिसको मैं काफी यूज करता हूँ वो है CleanShotX। ये बेसिकली एक स्क्रीन रिकॉर्डर है स्क्रीन कैप्चर करने के लिए, इमेजेस के लिए, वीडियोस के लिए। तो if you work a lot on your Mac और आपको स्क्रीनशॉट्स वगैरह शेयर करने की रिक्वायरमेंट रहती है तो this is app that you should look at. जिसपे आप लोग इजीली यहाँ पे स्क्रीनशॉट्स ले सकते हो, जिस तरीके से ये ले लिया, you can easily edit it. यहाँ पे एनोटेशन के बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं एंड नंबरिंग कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर स्टेप्स बता सकते हो। बाकी you can have your own background here as well. Background का ऑप्शन ये रहा, इस तरीके से you can have your means you can make it look better. तो यहाँ पे आपको बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स को एडिट करने के लिए, एनोटेशन के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं। उसके बाद you can also upload it on their cloud. You can easily just say I want to upload it on cloud, तो आपको यहाँ पर अगेन यूआरएल मिल जाएगा जिसको आप लोग इजीली शेयर कर सकते हो। ये अपलोड हो गया है and then I will get a URL. Yes, यहाँ पे लिंक कॉपी हो गया है। ये यूआरएल मैं किसी के साथ भी शेयर कर सकता हूँ। एंड then यहाँ पर इनका एक स्क्रोलिंग screenshot भी है कि यहाँ पर मैं स्क्रोलिंग screenshot को सिलेक्ट करके I can just have a long scrolling screenshot like this one. I click done और ये मेरे पास एक लंबा सा screenshot आ चुका है। एंड then यहाँ पर इनका एक OCR रीडर भी है जो इमेजेस में टेक्स्ट को रीड कर सकता है। जैसे कि यहाँ पर इसने कॉपी कर लिया, मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, तो ये इसने इमेज में से रीड किया है टेक्स्ट को। तो इसका जो साल भर का सब्सक्रिप्शन है वो डॉलर ट्वेंटी नाइन का आता है and for this price point I think it is absolutely worth it. मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और इसने मेरी प्रोडक्टिविटी यहाँ पे काफ़ी इंक्रीज भी करी है। अगला जो मेरा फेवरेट ऐप है वो है पासवर्ड मैनेजमेंट के लिए, जिसका नाम है 1Password। It is a paid plan जो आपको two point nine nine U S D per month पे मिल जाएगा। एंड मेरे हिसाब से mac के लिए जो बेस्ट है, आईओएस के लिए जो बेस्ट है वो है 1Password। इसका मैं रिव्यू काफ़ी पहले भी कर चुका हूँ, चाहिए हो तो जाके देख लेना। And this is how it looks. Best है अगर आप लोग Mac, iOS, iPhone, iPad पे पासवर्ड मैनेजर देख रहे हो, 1Password को देख लेना। अगर आपको फ्री में चाहिए तो Bitwarden is the answer, go with Bitwarden. दोनों ही अच्छे हैं, दोनों के ऊपर मैं डेडिकेटेड video बना चुका हूं, तो जो भी आपको यूज करना 1Password, Bitwarden, वो जाके देख सकते हो आप लोग। इसका यहाँ पे फ्री प्लान आता है बिटवार्डन का, जो कि काफी अच्छा है। और नंबर फाइव आया हुआ सॉफ्टवेयर जो कि आपके काफी काम में आने वाला है अगर आप लोग साइमल्टेनियसली किसी Windows में भी वर्क करते हो तो। क्या होता है यूजुअली जब हम लोग Windows से mac पे कनेक्ट करते हैं तो वो वाली हार्ड ड्राइव mac रीड नहीं करेगा जब तक हम लोग इस पे ये वाला ऐप नहीं डालेंगे, जिसका नाम है Mounty Mounty for N T F S. N T F S एक फाइल स्टोरेज फॉर्मेट है जो Windows में यूज होता है। एग्जाम्पल के लिए this is hard disk, मैं इसको Windows से कनेक्ट करता हूँ, इसका जो फाइल फॉर्मेट है वो रहेगा एन टी एफ एस में, तभी Windows उसको रीड कर पाएगा। अब अगेन मैं अगर इस हार्ड डिस्क को लैपटॉप से कनेक्ट करूंगा अपने मैकबुक से तो उसको रीड नहीं कर पाएगा क्योंकि इसमें एन टी एफ एस है। उसके लिए यहाँ पर I will use Mounty for N T F S, free है ये। तो अगर आप लोग कोई भी यूएसबी को इंटरचेंज करते हो हार्ड डिस्क को तो you can install this app. Number six पर है हमारे पास एक मीडिया प्लेयर जिसका नाम है IINA। ये एक mac OS के लिए जैसा कि क्विक टाइम है वैसा ही रहता है, लेकिन ये बहुत सारे यहाँ पे वर्जन्स को प्ले कर सकता है। अगर कोई video फाइल है जो आपके मैकबुक में नहीं चल रही है तो यूज़ this, इसमें आपकी सारी video files यहाँ पे चल जाएगी, एम के वी हो, एम पी फोर हो या फिर अलग से कोई भी कोडेक में, कोडेक में एनकोडेड हो, ये वाली, वो ये वाला प्लेयर उस फाइल को इजीली प्ले कर सकता है। नंबर सेवन पे है हमारे पास एक productivity ऐप जिसका नाम है RIZE। ये आपका टाइम ट्रैक करता है कि कौन से ऐप पे आप कितना टाइम स्पेंड कर रहे हो। अगर आप लोग डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो तो वापस आने को बोलता है ये। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो जाती है, कहाँ पर आपने कितना टाइम स्पेंड किया है, कितने टाइम कोड किया है, कितने टाइम एंटरटेनमेंट किया है, यूट्यूब किया है, कौन सी वेबसाइट पे कहाँ पे थे आप लोग, क्या-क्या चीज़ें कर रहे थे, वो ये सारी चीज़ें आपको बता देता है। And it keeps you focused कि अच्छा ये वाला अभी आपका टाइम है, आपने 45 मिनट का टाइमर सेटअप करके रखा है तो आप पहले ये काम करो। And once you have done that work, उसके बाद ये आपको एक और पॉपअप दे देगा कि आपका 45 मिनट्स का टाइमर ओवर हो चुका है, नाउ टेक अ ब्रेक. तो ये productivity के लिए अच्छा ऐप है, जैसे कि ये मैंने इसको बीच में थोड़ा बहुत यूज़ करके देखा है। एंड यहाँ पर मेरा है कि मिसलेनियस में, ब्राउजिंग में, ईमेल में मैंने कितना टाइम स्पेंड किया, सोशल मीडिया पे, एंटरटेनमेंट पे। तो जब भी आप लोग इसको ऑन करोगे ये आपको तब ट्रैक करेगा। तो ट्रैकिंग और privacy can be a issue. If you want privacy to be there तो I won't recommend to use any time tracking software. But ठीक है, अगर आपके लिए चाहिए कि यार नहीं मेरी productivity इंपॉर्टेंट है, if you are working, if you are just working on your laptop तो इसको ऑन कर दो, और अगर आप लोग कुछ और काम कर रहे हो तो फिर इसको ऑफ कर देना उस टाइम पीरियड के लिए। मैंने इसको यहाँ पर यूज किया है and it actually help me to identify मैं कहाँ पर अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ और इसको किस तरह से और प्रोडक्टिव बना सकता हूँ। तो एक बार तो इस ऐप को आपको ज़रूर यूज़ करके देखना है। इसका फ्री वर्जन भी अवेलेबल है और Paid भी है। आठवें नंबर पर है एक फ्री और ओपन सोर्स ऐप जिसका नाम है रेक्टेंगल। ये बेसिकली आपकी स्क्रीन को स्नैप कर देता है कि लेफ्ट में, राइट में, नीचे, ऊपर, साइड में, ये इजीली आपके लिए कर देगा। फ्री ऐप है एंड मैं यहाँ पर इसको यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि मेरे पास यहाँ पर एलजी का मॉनिटर है, तो मेरे पास जो ऐप का नाम है वो ऑन स्क्रीन है, जो कि एलजी का सॉफ्टवेयर है और एलजी के मॉनिटर के साथ में सिंक हो जाता है। बट अगर आप लोग Windows से आ रहे हो, आपको आदत है Windows को स्नैप करने की, लेफ्ट में कुछ और राइट में कुछ और, तो ये वाला आप देख सकते हो, फ्री है, लाइट वेट है, बढ़िया है। नाइन्थ नंबर पर है क्लीन माई mac. ये एक Paid सॉफ्टवेयर है जिसका यूज़ होता है आपके mac को क्लीन करने के लिए। बहुत बार हम लोग अनइंस्टॉल करते हैं तो कुछ अननेसेसरी files हमारे मैकबुक में हार्ड डिस्क में रह जाती है, तो जो फालतू की कैशे और जो भी फाइल्स जो आपके सिस्टम में यूज़ नहीं हो रही है वो इसको रिमूव कर देगा एंड आपकी स्पीड को इंक्रीज कर देगा। इसको तब यूज़ करना जब you are using your laptop for more than a year, आपने उसको बहुत सारा यूज़ किया है, बहुत सारा इंस्टॉल अनइंस्टॉल किया है, तब इसको यहाँ पे यूज़ करके देख लेना। नए लैपटॉप पे यूज़ करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, जब थोड़ा पुराना हो जाए तब इसको यूज़ कर लेना। ये पेड है, इसका फ्री ऑल्टरनेटिव यहाँ पर ऐप क्लीनर करके है, कोई भी ऐप को अनइंस्टॉल करो तो इसके थ्रू कर लेना। और एक और जो इसका फ्री ऑल्टरनेटिव है वो है प्री क्लीनर। ये दोनों क्लीन माई मैक जितने अच्छे नहीं है but it can get the job done. अगर कोई भी ऐप को अनइंस्टॉल कर रहे हो तो प्री क्लीनर या फिर ऐप क्लीनर का यूज़ कर लेना, ये कोई ट्रेस नहीं छोड़ेगा और जो भी अननेसेसरी फाइल्स है उनको रिमूव कर देगा। टेंथ नंबर पे हमारे पास डिफ्यूजन बी, ये एक एआई ऐप है, स्टेबल डिफ्यूजन के साथ में ये काम करता है। तो अगर आपको एआई इमेजेस को जनरेट करना हो ऑफलाइन, ये ऑनलाइन नहीं जाता है, ऑफलाइन आपके मैक का जीपीयू और सिस्टम रिसोर्सेज यूज़ करेगा आपके लिए इमेजेस बनाने के लिए। तो अगर आपको एआई इमेजेस अपने सिस्टम के रिसोर्सेज का यूज़ करके बनाना है तो यहाँ पर इसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। डिफ्यूजन भी it works good, but do remember कि आपके सिस्टम के रिसोर्सेज को कंज्यूम करेगा। तो अगर आपके पास पावरफुल लैपटॉप नहीं है तो इसको यूज़ मत करना। अगर एम सीरीज के ऊपर आपके पास लैपटॉप है, M one, M two, M three और प्रो सीरीज में है, ये ज़्यादा अच्छे से आपके लिए इमेजेस क्रिएट कर पाएगा। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, text to image, generative fill और इमेज अपस्केलर वगैरह, ये सारी आपको चीज़ें मिल जाती है इस फ्री टूल के अंदर, कोई इसके पैसे नहीं देने हैं। On eleventh we have ice menu. ये क्या करता है कि जो भी आपके मेन्यू पे इंफॉर्मेशन है, जैसे आपके मेन्यू पे बहुत सारे यहाँ पे आइकन्स हैं, तो उसको हाइड कर देगा और जैसे ही आप लोग मेन्यू पे जाओगे ये वापस से उसको विजिबल कर देगा। फ्री ऐप है, गिटहब पर भी अवेलेबल है, ओपन सोर्स है, डाउनलोड करके यूज़ कर लो। अगर जो, अगर आप लोग बहुत सारे ऐप यूज़ कर रहे हो जो मेन्यू बार पर है, तो ये मस्ट हैव ऐप बन जाता है। On number twelfth we have pro notes. अगर आप लोग एप्पल नोट्स यूज़ करते हो और आपको एप्पल नोट्स में ही रहना है बट उसकी फंक्शनैलिटी को थोड़ा एक्सटेंड कर देना है, तो प्रो नोट्स की तरफ देख लेना। ये आपके एप्पल नोट्स में इंटीग्रेट हो जाता है, फॉर्मेटिंग बार आपको मिल जाती है, तो आप लोग हेडिंग्स वगैरह और you can have your own markdowns, जैसे कि यहाँ पर वो बता रहा है आपको। इस तरीके से you can easily have some additional functionalities on your Apple note. और यहाँ पर आपको टेम्पलेट्स भी मिल जाती है, you can just have a quick snippet, जैसे यहाँ पर इन्होंने टाइप किया है स्लैश स्टैंड अप और पूरी यहाँ पे टेम्पलेट आ गई है। और उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे एआई फीचर्स भी मिल जाते हैं, जो इनका एआई वाला पार्ट है वो पेड है और जितना भी ऊपर का है वो सब फ्री में आपको मिलेगा। सो ये थे कुछ मेरे फेवरेट ऐप्स। अगर मैंने यहाँ पे कुछ मिस किया है तो do let me know in the comment section below, ताकि यहाँ पर दूसरों का भी फायदा हो पाए। So that is it from my side. अगर वीडियो अच्छा लगा तो थम्स अप जरूर दीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.